हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं सेवन्थ क्लास की बुक भूगोल का फर्स्ट चैप्टर, जो कि सोशल साइंस के सब्जेक्ट से है। तो भूगोल का जो फर्स्ट लेसन है उसका नाम है पर्यावरण। चलिए शुरू करते हैं। लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी। आप सभी भी मैदान में खेलते हैं। उनके खेलने के लिए वहाँ पर वो मैदान था। लोगों ने बताया कि वहाँ अनेक फ्लैटों वाली एक बड़ी इमारत बनेगी। जब रवि को समझ आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलियों वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नष्ट हो चुका है तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने यह बात अपने सहपाठियों को बताई। सुबह की सभा में प्रधानाचार्य ने भी बहुत उदासी से कहा, देखो कैसा हमारा पर्यावरण बदल रहा है। कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा, पर्यावरण क्या है? जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो, शिक्षक ने कहा। तो अगर आप भी अपने आसपास देखेंगे, हो सकता है आप घर के अंदर बैठे हों तो घर के अंदर आपकी मेज, कुर्सी, बेड, आपकी तस्वीरें, अलमीरा, आपके जो भी बुक्स हैं, पेंसिल हैं, पेंसिल्स हैं, या फिर किसी भी तरह की फ़ोटो, तो ये सारा एक मिला कर क्या करते हैं, क्या बन, बनते हैं, क्या बनता है इनसे? पर्यावरण बनता है। क्या बनता है? पर्यावरण बनता है। आपके सहपाठी, आपके दोस्त, आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन, इनसे भी पर्यावरण बनता है। ये भी एक क्या है, पर्यावरण का हिस्सा है। आप सब जो है, हम सब पर्यावरण का हिस्सा हैं। रवि कहने लगा, इसका अर्थ यह है कि स्कूल, भवन, मेज, कक्षा में रखी कुर्सियां, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी क्या है, हमारे पर्यावरण के अंग हैं। सही है ना, जो बात आपने पहले समझ ली। हाँ, शिक्षक ने कहा, लेकिन ज़रा रुको। कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, जैसे पर्वत, नदियाँ, पेड़, प्राणी, जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया है, जैसे सड़क, कार, कपड़े, किताब आदि। आप भी कुछ इस तरह की चीज़ें जो है लिख सकते हो कि क्या क्या जो है प्रकृति ने बनाया है और क्या मनुष्य ने बनाया है। अगर आप अपने भवन का उदाहरण लो, अपने घर का उदाहरण लो तो किसने बनाया है? मनुष्य ने बनाया है। सड़क किसने बनाई है? मनुष्य ने बनाई है। अगर आप पर्वत, घाटियाँ, ये जंगल देखेंगे तो किसका है? प्रकृति का बनाया हुआ है। अब दो दो छात्र मिलकर कार्य कीजिए। अपने निकट बैठे सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव द्वारा निर्मित वस्तुओं की सूची बनाइए। रवि, परमजीत, जेसी, मुस्तफ़ा, आशा सभी यह सूची बनाने के लिए उत्सुक थे। इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी ज़रूरतों के कारण होता है, ये दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती हैं। तो अगर आप अपने आसपास देखें तो हो सकता है आपके आसपास कहीं दो चार साल पहले घर ना हो तो धीरे धीरे हो सकता है घर बनना शुरू हुए और बन गए। इसलिए जो पर्यावरण है ना धीरे धीरे जो है चेंज होता रहता है। जैसे आज आप मोबाइल का प्रयोग करते हैं, हर घर में, लगभग हर घर में जो है मोबाइल है, हर बंदे के पास मोबाइल है, हर पर्सन के पास मोबाइल है। तो अगर 20-25 साल पहले की बात की जाए तो इस तरह का नहीं था, जो वातावरण था ऐसा नहीं था। या आप देखो पहले टीवी होते थे, ब्लैक एंड वाइट टीवी होते थे, तो हो सकता है आप बच्चों में से कईयों ने black and black and white TV देखे ही ना हो। फिर धीरे धीरे रंगीन टेलीविज़न आए, फिर धीरे धीरे एलसीडी आई, फिर उसके बाद एलईडी आ गई। तो इस तरह से ये जो परिवर्तन है तकनीकी हो रहे हैं, बहुत सारे ऐसे परिवर्तन हैं जो धीरे धीरे होते रहते हैं। अब ये मानव के घटक जो हैं बताए गए हैं, ये आपका मानव निर्मित है। अब देखो जो इमारत है किसने बनाई है? मानव ने। पार्क भी, पुल भी, सड़क भी, स्मारक भी, उद्योग अब अपने आप थोड़ी बने हैं। अब आप खुद सोचिए, क्या इमारतें अपने आप बन सकती हैं? अरे भाई जादू से। <laughs> इनको बनाने वाला कौन है? मनुष्य है। ये मानव के द्वारा निर्मित है। ये देखो ये प्रकृति की है, ये आपका जैवमंडल है, जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल को मिलाकर ये क्या बनता है? जैवमंडल। अब देखो ये है।
इसको मिला के क्या बनता है? जैवमंडल बनता है। अगर आप देखिए नीचे मनुष्य ये दिए गए हैं यहाँ पर, ये धर्म, समुदाय, ये मानव का पर्यावरण है। देखो यहाँ पर आर्थिक, राजनीतिक, ये सारे जो हैं इसमें दिए हुए हैं। राजनीतिक, आर्थिक, शैक्षिक, धर्म, समुदाय, परिवार, एक व्यक्ति, ये सारा जो है देखो। तो इस तरह से अब हम पढ़ेंगे प्राकृतिक पर्यावरण के बारे में। भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल एवं जैवमंडल से आप पहले ही परिचित होंगे, क्योंकि जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल होगा तभी जैवमंडल बन सकेगा। अगर आप खुद सोचिए, अगर हमारे पास पीने के लिए पानी नहीं होगा तो क्या हम जिंदा रह सकते हैं? अगर वायु नहीं होगी तो क्या हम सांस ले पाएंगे? अगर स्थल ही नहीं होगा तो कहाँ हम घर बनाएंगे, कैसे चलेंगे? आइए हम इनके संबंध में कुछ और तथ्यों की जानकारी प्राप्त करते हैं। पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी सतह को स्थलमंडल कहते हैं, यह चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है। अगर आप अपने आसपास नज़र दौड़ाएंगे तो बहुत सारे आपको चट्टानें, पत्थर, भूमि नज़र आती है एवं मिट्टी की पतली परत से ढका होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि भिन्न भिन्न अलग अलग स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है। ये स्थलाकृतियाँ महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती हैं। स्थलमंडल कौन सा क्षेत्र है कि ऐसा क्षेत्र जिसमें वन, कृषि, मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए घास स्थल जो है प्रदान करता है। खनिज संपदा का भी एक स्रोत है, जैसे लोहा, सोना, चांदी, तांबा, कांसा। ये जो है आपका एक चित्र जो है इसमें बहुत बढ़िया तरीके से बनाया गया है। अब देखो ये यहाँ पर आपका स्थलमंडल है और ये आपका जलमंडल है, ये आपका वायुमंडल है। अब इन तीनों को मिलाकर क्या बनता है? जैवमंडल। ठीक है, जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं। यह जल के भिन्न भिन्न स्रोतों जैसे नदी, झील, समुद्र, महासागर जैसे भिन्न भिन्न जलाशयों से मिलकर बनता है। यह सभी प्राणियों के लिए आवश्यक है।
पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। यह सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी और हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करता है। ठीक है, इसमें कई प्रकार की गैस, धूल, कण, जल वाष्प उपस्थित होते हैं। तो वायुमंडल में अगर परिवर्तन होता है तो क्या होगा? मौसम भी बदलेगा और जलवायु में भी परिवर्तन होता है। तो पादप जो पेड़ पौधे हैं और जो जीव जंतु हैं, ये मिलकर जो है जैवमंडल या सजीव संसार का निर्माण करते हैं। ये पृथ्वी का एक ऐसा संकीर्ण क्षेत्र है जहाँ पर स्थल, जल एवं वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। यही वो क्षेत्र है जहाँ पर हम जीवन का निर्माण देखते हैं। अब एक पारितंत्र क्या चीज़ है? रवि की कक्षा के एक एनसीसी कैंप में जेसी ने आश्चर्य से कहा, कितनी मूसलाधार वर्षा हो रही है। आप देखेंगे कि आजकल वर्षा ऋतु का मौसम है तो बारिश जब कभी हो जाती है या हो रही है, इससे मुझे अपना केरल याद आ गया। तुम सबको आकर देखना चाहिए कि कैसे हरे भरे खेतों एवं नारियल के बागानों में लगातार बारिश होती रहती है। अगर आपने देखा कि एक विचार आपके मन में आया नारियल, तो हम अपने आसपास देखेंगे, हम ऐसे क्षेत्र में रहते हैं या आप ऐसे क्षेत्र में रहते होंगे कि जहाँ पर हो सकता है कि नारियल ना हो, इसलिए केरल में आपको नारियल मिलेंगे। हो सकता है कि आपके रहने वाली जगह पे मैंगोज़ हों, एप्पल्स हों, नाशपाती हो या फिर अमरूद हो या केले हों, हो सकता है दूसरी जगह वो ना हो। इसलिए हमारा जो पर्यावरण है वो अलग बन गया, उनका अलग बन गया। तभी जैसलमेर में रहने वाले हीरा ने आश्चर्य से कहा, हमारे यहाँ वर्षा होती ही नहीं है। देखो क्या बोल रहा है कि हमारे यहाँ वर्षा होती ही नहीं। अब आप खुद सोचो, अब आप जहाँ पर रहते हो वहाँ वर्षा होती है और जैसलमेर में बारिश ही नहीं हो रही है। हमें तो दूर दूर तक केवल कीकर और रेत ही नजर आती है, लेकिन वहाँ ऊँट भी तो हैं, रवि ने कहा। तो वहाँ पर एक पर्यावरण अलग सा है, क्योंकि रेगिस्तान में क्या होगा, रेगिस्तान ऐसा रेत का विस्तृत क्षेत्र होता है जहाँ दूर दूर तक अगर नज़र दौड़ाएं हो सकता है कि आपको पेड़ पौधे नज़र ना आए। जहाँ पर क्या है, रेत ही नहीं, रेत आपको नज़र आ सकती है। जीव जंतु भी अलग प्रकार के आपको नज़र आएंगे और वहाँ पर ऊँट आपको ज़्यादा मिलेंगे। साथ ही बारिश बहुत ही ज़्यादा कम होती है।
और ये ताल का पारितंत्र है, इसके बारे में यहाँ दिया हुआ है। वह तंत्र जिसमें समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ तथा पर्यावरण के उन भौतिक एवं रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं, जिसमें वे निवास करते हैं। ये सब ऊर्जा और स्थान पदार्थ के स्थानांतरण द्वारा संबद्ध है। तो ये यह एक ताल है। यहाँ पर देखो आपको जीव जंतु नज़र आ रहे हैं, पादप है, पेड़ पौधे हैं, घास नज़र आ रही है और देखो पशु हैं, पक्षी हैं। हीरा ने कहा, ऊँट तो मिलेंगे ही। जब तुम हमारे रेगिस्तान आओगे तो तुम्हें सांप, छिपकली और अन्य कीट भी देखने को मिलेंगे। रवि हैरत में पड़ गया। भिन्न भिन्न स्थानों पर पाए जाने वाले जीव जंतु, वनस्पति एवं लोगों के रहन सहन के तरीके इतने भिन्न क्यों हैं? क्यों क्यों है ऐसा? क्या सभी का एक दूसरे के साथ संबंध है? बिल्कुल, बहुत संबंध है, शिक्षक ने कहा। सभी पेड़ पौधे, जीव जंतु एवं मानव अपने आसपास के पर्यावरण पर आश्रित होते हैं। प्राय वे एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। अब आप अपने घर का ही उदाहरण ले लो, सभी एक दूसरे के साथ जो है संबंधित हैं। तो जैसे कि जब किसी को भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है तो परिवार में क्या करते हैं, एक दूसरे की सहायता करते हैं। तो एक दूसरे की अगर हम सहायता करते हैं तो एक इंसानियत का कार्य होता है। जीवधारियों का आपसी एवं अपने आसपास के पर्यावरण के बीच का संबंध ही पारितंत्र का निर्माण करता है। अधिक वर्षा वाले वन, घास स्थल जहाँ बहुत ज़्यादा घास होगी, रेगिस्तान जहाँ पर होता है रेत ही रेत बहुत ज़्यादा हो, पर्वत, झील, नदी, महासागर एवं छोटे से ताल का भी एक पारितंत्र हो सकता है। क्या आपको लगता है कि जिस पार्क में रवि एवं उसके मित्र खेलते थे वह भी एक पारितंत्र बनाता था? अब यहाँ पर मानवीय पर्यावरण के बारे में पढ़ेंगे। मानव अपने पर्यावरण के साथ पारस्परिक क्रिया करता है और उसमें अपनी आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन करता है। प्रारंभिक मानव ने स्वयं को प्रकृति के अनुरूप बना लिया था। उनका जीवन सरल था। आसपास की प्रकृति से उनकी आवश्यकताएँ पूरी हो जाती थी। समय के साथ कई प्रकार की आवश्यकताएँ बढ़ी। मानव ने पर्यावरण के उपयोग और उसमें परिवर्तन करने के कई तरीके सीख लिए। उसने फसल उगाना, पशु पालना एवं स्थायी जीवन जीना सीख लिया।
पहिए का आविष्कार हुआ, आवश्यकता से अधिक अन्न उपजाया गया, वस्तु विनिमय पद्धति का विकास हुआ, व्यापार आरंभ हुआ एवं वाणिज्य का विकास हुआ। औद्योगिक क्रांति से बड़े पैमाने पर उत्पादन प्रारंभ हो गया, परिवहन तेज गति से प्रारंभ हुआ, सूचना क्रांति से पूरे विश्व में संचार सहज और द्रुत हो गया। तो अब आप देखेंगे, अगर आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों को पूछें तो कि पहले क्या होता था, किस तरह का वातावरण था पहले, तो क्या ये चीज़ें जो आजकल आप देखते हैं अपने आसपास, आपने देखे कहीं अपने हर घर में टीवी है, हर घर में फ्रिज है या मोबाइल है, अलग-अलग प्रकार की नई-नई चीज़ें हैं और बड़े-बड़े घर लोगों ने बनाए हुए हैं। तो क्या इस तरह के जो भवन हुआ करते थे पहले भी थे? वो बताएंगे कि पहले का जीवन होता था बहुत ज़्यादा सादा होता था, सिंपल लोग हुआ करते थे, थोड़ी चीज़ों में वो गुजारा कर लेते थे। इस तरह की भाग दौड़ उनके जीवन में बिल्कुल नहीं होती थी। क्या आप जानते हैं कि आप गर्मी में रसीला तरबूज और सर्दी में भुनी हुई मूंगफली खाना क्यों पसंद करते हैं? सोचो, क्योंकि गर्मी लगती है ना, तो इसलिए तरबूज ठंडा होता है तो हमें तरबूज खाना अच्छा लगता है और खाना भी चाहिए। पानी की भरपूर मात्रा जो है इसमें होती है। और मूंगफली खाना, क्योंकि सर्दी में ठंड होती है, मूंगफली गर्म होती है और ये हमारे शरीर को गर्म रखती है। जैसे कई लोग चने खाते हैं। प्राकृतिक एवं मानवीय पर्यावरण के बीच सही संतुलन होना आवश्यक है। मानव को पर्यावरण के साथ समरसता से रहने एवं उसका उपयोग सीख लिया है। रवि की कक्षा में मिजोरम की एक लड़की है नूरी, तो ये भी हमारे ही देश में है, का एक राज्य है। वह अक्सर अपने स्थान की हरियाली की बात करती है। खेल का मैदान नष्ट होने के कारण रवि की उदासी देखकर नूरी ने उसे आने वाली छुट्टियों में अपने घर मिजोरम आने को कहा। रवि के शिक्षक ने सभी बच्चों से कहा कि छुट्टियों में वे जिन स्थानों पर जाएंगे वहाँ के भूदृश्य, घरों एवं लोगों के क्रियाकलापों का एक चित्र बनाकर लाएं। तो आप भी अगर कभी अगर जैसे आप अपने अपने रिलेटिव्स के घर जाते हैं, अपने रिश्तेदारों के घर जाते हैं या किसी नई जगह चले गए तो उसका एक चित्र जो है मन में बनाइए और घर आके उसको कागज़ पर उतारिए। तो आपको और अपने यहाँ का वातावरण भी देखिए तो उसमें आप एक दूसरे को, अपने दोस्तों को, अपने भाई बहनों को बता सकते हैं कि इस तरह की चीज़ें मैंने वहाँ पर देखी। तो इस तरह से हमारा जो आज का चैप्टर है वो ख़त्म होता है। आशा करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। Thank you so much for watching my video.